हेलो दोस्तों, welcome, good evening, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके एसएससी सीजीएल एग्जाम को टारगेट करते हुए, इनफैक्ट सारे एग्जाम को टारगेट करते हुए मैं आपको एसएससी के पीवाईक्यू की एक ज़बरदस्त सीरीज लेकर स्टार्ट कर चुका हूं, जो कि आपके प्रीवियस ईयर से रिलेटेड होगी। कंप्लीट क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल ऑथेंटिक होंगे और हम लोग सारे सब्जेक्ट को धीरे धीरे कवर करेंगे। एक बार में या एक वीडियो में कर पाना पॉसिबल नहीं है, क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, इसीलिए पार्ट वाइज हम लोग कर रहे हैं। फिर भी मैं कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं, यानी कि पैंतीस चालीस क्वेश्चन हम लोग दस से पंद्रह मिनट में देख लेते हैं। आप सभी तक ये क्वेश्चन पहुंचाना मेरा काम है, आप इन्हें एक बार ज़रूर देखिए और अपने दिमाग में सेट कर लीजिए, ताकि अगर क्वेश्चन ये गलती से भी रिपीट हो जाए तो आप बिल्कुल कर पाए। इससे पहले मैंने आपको एक केमिस्ट्री का और एक ज्योग्राफी का दे दिया है, आज हम लोग बात हिस्ट्री की करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर कंटेंट पसंद आए तो चैनल पर बने रहिएगा। चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल के साथ। पहला सवाल आपके सामने देखिए स्क्रीन पर दिख रहा होगा, डेट आपको दिख रही होगी। फिलहाल मैंने आपके लिए आज एमटीएस के क्वेश्चन उठाए हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं जो आपको आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। ये पाँच दस दो हज़ार इक्कीस से दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के बीच में होने वाले सारे क्वेश्चंस के बीच का सेट है, तो बिल्कुल ईमानदारी से देखिएगा और जो भी क्वेश्चन आपसे मैं पूछूं उसका जवाब कमेंट में जरूर देना, ठीक है भाई। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, खिलजी राजवंश ने दिल्ली पर कब से कब तक शासन किया था? तो खिलजी राजवंश ने 1290 से 1320 ईस्वी तक शासन किया था। और आप ये भी याद रखिए कि ये दिल्ली वंश का सबसे छोटा वंश था, माफ कीजिए दिल्ली सल्तनत का, ठीक है, दिल्ली सल्तनत का सबसे छोटा वंश था। आपको कमेंट करना होगा कि सबसे बड़ा वंश कौन सा था, ठीक है, जिसने सबसे ज्यादा समय तक काम किया होगा। दूसरा क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में पुरातात्विक महत्व का स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? वाटकल, मास्की, ब्रह्मगिरी या फिर बुर्जहोम। तो इनमें से बुर्जहोम जो है वो जम्मू कश्मीर में है, ये याद रखिएगा। मास्की, गुजरात, ये आपको गुजरात के अशोक के अभिलेख में <clears throat> famous दिखे हुए थे, ठीक है, याद रखिएगा। जम्मू कश्मीर में ही एक क्षेत्र पड़ता है मांडा, कौन सा? मांडा, जो कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे नॉर्थ ईस्ट एरिया माना जाता है, जो कि चिनाब नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा। किस नदी के किनारे देखने को मिलेगा? चिनाब। दोस्तों अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है तो जरूर कर दीजिएगा, चैनल आपके काम का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन थर्ड है, चोल शिलालेखों में तिरुनामुट्टकानी को किसके रूप में वर्णित किया गया है? एक वर्ड यूज किया गया है तिरुनामुट्टकानी। आपको बताना है ये मंदिरों को भेंट की गई जमीन है, गैर ब्राह्मण किसान मालिकों की जमीन है, जैन संस्थाओं को दान दी गई जमीन है या ब्राह्मणों को भेंट की गई जमीन है। तो ये मंदिरों को भेंट की गई जमीन है जो कि चोल शिलालेखों से पता चलती है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नागर मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की एक क्या है? तो हमें मालूम है तीन शैलियां मुख्य रूप से आपको देखने को मिलती हैं। एक द्राविड़ शैली है जो कि दक्षिण में चलती है, एक नागर शैली है जो कि उत्तर में चलती है, एक बेसर शैली है। मुख्य रूप से ये तीन शैली हैं जो कि उत्तर, मध्य और दक्षिण में चलती हैं। याद रखिएगा। तो ये किस तरीके की शैली है? मिश्रित है, पूर्व भारतीय है, उत्तर भारतीय है या फिर दक्षिण भारतीय है? तो सही आंसर हो जाएगा उत्तर भारतीय, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लोथल प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख शहर है, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो लोथल पत्तन नगर के तौर पर भी देखा जाता है, यानी कि एक बंदरगाह के तौर पर देखा भी जाता है, जो कि भोगवा नदी के किनारे दिखाई पड़ा था। किस नदी के किनारे दिखाई पड़ा था? भोगवा नदी के किनारे हमें दिखाई पड़ा था। यह आपको गुजरात में देखने को मिल जाता है। कहाँ देखने को मिलता है? गुजरात में। ठीक है, चलिए सारे बच्चे कमेंट करेंगे कि आपको कालीबंगन किस स्टेट में देखने को मिलता है। कालीबंगन जो कि घग्गर नदी किनारे था, जिसको वर्तमान में सरस्वती भी कुछ लोग कहते हैं कि पहले वो सरस्वती थी, तो ये किस राज्य में है? नेक्स्ट है आपका, होम रूल आंदोलन निम्नलिखित में से किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? तो होम रूल आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? 1916 में। ये दरअसल एनी बेसेंट का था। किसका था? एनी बेसेंट का था, ये आप ध्यान रखिएगा। लेकिन इसको स्टार्ट सबसे पहले किया बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक ने इसको स्टार्ट किया था। ये अप्रैल 1916 में लगभग इन्होंने स्टार्ट किया था, जबकि एनी बेसेंट ने इसको स्टार्ट किया था सितंबर महीने में। ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये इन्होंने सितंबर महीने में, ठीक है, इन्होंने मद्रास अड्यार में किया था और यही इसका हेडक्वार्टर भी है। ठीक है, यही इसका हेडक्वार्टर भी है, ये आप ध्यान रखिएगा। जबकि इन्होंने पुणे में स्टार्ट किया था। ठीक है, पुणे में, याद रखिएगा। एनी बेसेंट की दो पत्रिकाएं भी याद रखिएगा, कॉमनवील, कॉमनवील और न्यू इंडिया। ठीक है, न्यू इंडिया काफी इंपॉर्टेंट है, कॉमनवील और न्यू इंडिया। जबकि बाल गंगाधर तिलक की तो मराठा केसरी आपको मालूम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने ब्रह्म संहिता लिखी थी, जो ब्रह्म समाज का आस्था कथन था और इसमें समाज के सदस्यों के लिए कर्तव्यों और दायित्वों की सूची बनाई गई थी? देवेंद्र नाथ टैगोर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय या फिर केशव चंद्र सेन। तो सही आंसर हो जाएगा देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने ब्रह्म संहिता बनाई थी, जबकि ब्रह्म समाज किसका है? तो ब्रह्म समाज किसका है? ये आपके राजा राम मोहन राय का है। ठीक है, आर आर साहब का है 1828, ये ध्यान रखिए। एकेश्वरवाद को है, किसको है? एकेश्वरवाद को मानता है ये, ये भी आप देख रहे हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में अंग्रेजों के द्वारा बहादुर शाह द्वितीय को सिंहासन से अपदस्थ कर रंगून में निर्वासित कर दिया गया, जिस वजह से लोग वहां के थोड़ा सा विद्रोही हो गए, और ये भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक महत्वपूर्ण कारण माना जा सकता है। तो ये किस वर्ष किया गया था? तो 1857 में किया गया था, आपको मालूम है। ठीक है, बहादुर शाह रंगून, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, चलिए अंग्रेजों ने नवाब के कुशासन के बहाने निम्नलिखित में से किस रियासत पर कब्जा किया था? कुशासन का आरोप उन्होंने लगाया था, ये किया गया था अवध के साथ, ठीक है, अवध के साथ किया गया था, आप ध्यान रखिएगा। चलिए, स्वदेशी आंदोलन के प्रेरित होकर किसने भारत माता की अपनी प्रसिद्ध छवि को चित्रित किया, जिसमें उन्होंने एक तपस्विनी आकृति के रूप में चित्रित किया है? तो भारत माता का चित्र किसने बनाया है और स्वदेशी आंदोलन 1905 आपको पता होना चाहिए। ये किया है काम अविंद्रनाथ टैगोर ने। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन साथियों सारे वेरी इंपॉर्टेंट हैं और सारे आपके तक पहुंचने चाहिए, क्योंकि आमतौर पर इन क्वेश्चंस को हम देखते भी नहीं, पढ़ते भी नहीं, तो जरूर ध्यान रखिएगा। अविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब कौन बनता है? तो प्लासी का युद्ध जो कि आपको 57 में देखने को मिला, सत्रह सौ सत्तावन में, जहां पर क्लाइव नेतृत्व कर रहा था अंग्रेजी सेना का और बंगाल की तरफ से सिराजुद्दौला थे। तो आप याद रखिएगा मीर जाफर को बना दिया गया था। किसको बनाया गया था? मीर जाफर को बनाया गया था। मीर जाफर के बाद मीर कासिम बने कुछ दिनों के बाद, लेकिन फिर से मीर जाफर को पुनः बना दिया गया बक्सर का युद्ध होने के लिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि मीर कासिम की जो नीतियां थी वो अंग्रेजों को पसंद नहीं आई। मीर जाफर को गद्दारों के तौर पर भी देखा जाता है और भी कई अन्य नाम दिए जाते हैं, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है, 1751 ईस्वी में the siege of Arcot, Arcot की युद्ध की घेराबंदी में कौन विजयी हुआ? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पर अंग्रेज विजयी हुए थे सत्रह सौ इक्यावन। ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किस वर्ष में किया था? तो बंगाल का विभाजन 1905 में किया गया था और इसे लगभग 1911 में रद्द भी किया गया था, जब जॉर्ज पंचम और मैरी आए हुए थे दिल्ली दरबार में, याद रखिएगा। गुप्त प्रशासन के संदर्भ में विधि शब्द जो है क्या दिखाता है? तो विधि शब्द हमें दिखाता है प्रशासनिक इकाई, ठीक है। गुप्त साम्राज्य में विधि शब्द प्रशासनिक इकाई दिखाता है। जल्दी से बताइएगा, गुप्त शासन में प्रथम चीनी यात्री आया था, उसका नाम बताइए। गुप्त प्रशासन में एक प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था, उसका नाम बताइएगा। चलिए लाइक करते रहिएगा साथियों। अगला क्वेश्चन है आपके पास, लगभग 2500 वर्ष पहले सिंधु नदी को ईरानियों और यूनानियों के द्वारा क्या कहा जाता था? तो सिंधु नदी को ईरानियों और यूनानियों के द्वारा हिंदू कहा जाता था। आप याद रखिएगा, क्या कहा जाता था? हिंदू। इंडस आपने पढ़ रखा। वैदिक सभ्यता में सिंधु के लिए हिरण्यवती जैसा वर्ड यूज किया गया है। हिरण्य का मतलब होता है सोना, अर्थात जिस नदी से सोना प्राप्त होता था वो सिंधु थी। प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासक अपने क्षेत्र के डैश से भागा नाम का एक कर लिया करते थे। तो भागा, बलि, ये सब जो कर थे ये किसानों से लिए जाते थे, याद रखिएगा। वैदिक सभ्यता में भी बलि का जिक्र मिलता है।
आगे बढ़िए, सत्रह नंबर की बात करें तो जयपुर में एक महल है जिसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था, उसका नाम क्या है? तो सभी को पता है, वो हम हवा महल कहते हैं, सवाई प्रताप सिंह। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पुरापाषाण स्थल है? तो भारत में पुरातात्विक का सबसे महास्थल है हुनासागी, ठीक है, हुनासागी, ये आप ध्यान रखिएगा। अब बच्चों के मन में आ रहा होगा मेहरगढ़, बुर्जहोम, चिरांद, ये भी है, सही बात है, लेकिन आपसे पूरा पाषाण के बारे में पूछा गया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए उन्नीस की बात करें तो भारतीय सम्राट हर्ष की जीवनी हर्षचरित, हर्ष के कार्य आपको बताया किसने लिखी थी? तो इनके दरबार में एक व्यक्ति रहते थे बाणभट्ट, है ना, इन्होंने हर्षचरित भी लिख रखी है और कादम्बरी भी लिख रखी है। यहाँ तक कि हर्षवर्धन भी अच्छा लेखक था, उसने भी एनपीआर तीन पुस्तकें लिखी थी, नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली। तो एनपीआर याद रखिएगा हर्षवर्धन की। 1864 में वेद समाज निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया था? तो वेद समाज अठारह में आया और इसकी स्थापना मद्रास में की गई थी, जो कि अब चेन्नई है। ये सब ब्रह्म समाज से ही धीरे धीरे टूटते रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से किस स्मारक को दक्कन का ताज कहते हैं? तो दक्कन का ताज हम लोग किसे कहेंगे? बीबी का मकबरा औरंगजेब ने अपनी बीवी के लिए बनवाया था, ठीक है, औरंगाबाद में पड़ता है, इसे ब्लैक ताजमहल भी कहते हैं लोग। निम्नलिखित में से किस राजा के शासनकाल में कोणार्क का सूर्य मंदिर बना था? कोणार्क का सूर्य मंदिर बनाया था अनंत पद्मनाभ ने, नहीं माफ कीजिए, नरसिंह देव ने, ठीक है, नरसिंह देव ने बनाया था, जो कि एक गंग शासक थे, ये आपको पता होगा। गंग शासक ने बनाया था कोणार्क का सूर्य मंदिर, ये आप याद रखिएगा, उड़ीसा में पड़ता है। चलिए, व्यपगमन का सिद्धांत, जिसे हम डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कहते हैं, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के कार्यान्वयन के खिलाफ अठारह सौ चौबीस में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह का नेतृत्व करने वाले पहले भारतीय शासक कौन थे? तो ये थे कितूर चेन्नम्मा। आप इनका नाम याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अठारह सौ चौबीस की बात हो रही है, इसी वर्ष लगभग आपको बैरकपुर विद्रोह भी देखने को मिला था, तो ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये कित्तूर चेन्नम्मा का नाम आपको पता होना चाहिए, अठारह सौ चौबीस। आगे बढ़िए दोस्तों, सलबाई की संधि किस वर्ष हुई थी आपसे पूछा गया, तो आप सब जानते हैं मराठों का सबसे अंतिम पड़ाव जो चल रहा था वो लगभग इसी फेज की कहानी है। सलबाई की संधि सत्रह सौ बयासी और बसीन की संधि अठारह सौ दो, वेरी इंपॉर्टेंट संधि है। किस समाज सुधारक ने वर्ष अठारह सौ छियानबे में पूना में एक शैक्षिक संस्था हिंदू विधवा गृह की स्थापना की? धोंडो केशव कर्वे, पुली थेवर, नानाजी देशमुख, तात्या टोपे। तो ये कर्वे साहब हैं, इन्हें डी डी कर्वे भी कहा जाता है, काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, याद रखिएगा। अठारह सौ छियानवे इसी वर्ष, इसी वर्ष आपको वंदे मातरम भी पढ़ने को मिला था कांग्रेस के एक अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे रहमतुल्लाह साइनी जी, याद रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं। Akhil Bharatiya Muslim League, All India Muslim League जिसे हम कहते हैं, इसकी स्थापना 1906 में किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी ढाका। ढाका के नवाब थे सलीम उल्लाह खान। कौन थे? सलीम उल्लाह खान। और अध्यक्ष बना दिया गया था आगा खान। तो आगा खान भी इसके अध्यक्ष रह चुके, ये आप ध्यान, ठीक है। मुस्लिम लीग तो यहाँ पर आपको दिखती है। इंडियन लीग कब आई थी? तो इंडियन लीग आई थी, इंडियन लीग आई थी 1875, ठीक है, 1875 के आसपास इंडियन लीग की स्थापना की गई थी, ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। पक्की मिट्टी टेराकोटा के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर निम्नलिखित में से किस राज्य में है? देखिए टेरा, <clears throat> टेराकोटा का जीआई टैग जो है वो गोरखपुर उत्तर प्रदेश को दिया गया है। वो पक्की मिट्टी के बर्तन आपने पढ़े होंगे सिंधु घाटी सभ्यता में भी, तो टेराकोटा वही है। लेकिन यहाँ मंदिर की बात हुई है विष्णुपुर, और ये पड़ता है पश्चिम बंगाल में। कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल पड़ता है, आप ध्यान रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 1938 और उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो ये सुभाष चंद्र बोस थे और इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस त्रिपुरी के अधिवेशन में इस्तीफा दिया और फिर फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। किसकी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, ये आप ध्यान रखिए, ठीक है। गांधी जी ने करो या मरो का प्रसिद्ध भाषण दिया था कब? तो 1942 भारत छोड़ो की कहानी चल रही थी, उसी दौरान करो या मरो का नारा दिया गया था 8 अगस्त 1942 को। काफी इंपॉर्टेंट डेट है 8 अगस्त 1942, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, साइमन आयोग के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान लगी चोटों से किसकी मृत्यु हो गई? तो ये लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी और इन्होंने स्टेटमेंट भी दिया था कि मेरी पीठ पर किया गया लाठी का एक एक वार अंग्रेजों की ताबूत में कील के तरीके से साबित होगा। याद रखिएगा, साइमन गोबैक के नारा देने वाले लाला लाजपत राय। पंडित मदन मोहन मालवीय को किसके नारे के लिए लोकप्रिय माना जाता है? तो सत्यमेव जयते इनका नारा है पंडित मदन मोहन मालवीय का, याद रखिएगा। बात करें अवध किसान सभा गठन किस वर्ष हुआ था? तो अवध किसान सभा गठन 1920 में हो गया था। अगर हम बात करें अखिल भारतीय किसान सभा तो ये 1936 में लगभग देखने को मिलती है और पटना इसका हेडक्वार्टर था, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ था? पटना। अवध किसान सभा 1920। आगे आ जाइए और आज के अंतिम क्वेश्चंस की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं। सिपाही विद्रोह किस वर्ष समाप्त हो गया था ये पूछा गया है। तो सिपाही विद्रोह कहीं ना कहीं सत्तावन की क्रांति ही है और ये एक साल से भी कम चल पाई थी, यानी कि अठारह सौ अट्ठावन में लगभग खत्म हो गई थी। तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष आपको देखने को मिली? तो तराइन की तीन लड़ाइयां हुई हैं। पहली ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई है, दूसरी ग्यारह सौ बानवे में हुई है, तीसरी बारह सौ पंद्रह में हुई है। पहले में मोहम्मद गौरी हार गया, पृथ्वीराज जीत गए। दूसरे में पृथ्वीराज हार गए, गौरी जीत गए। और ये हुई है इल्तुतमिश और यल्दौज के बीच में, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये काफी बाद में हुई।
और अंतिम क्वेश्चन आज का, निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में से किसे देशबंधु के नाम से जानते हैं? तो देशबंधु के नाम से हम लोग चितरंजन दास को जानते हैं, देशबंधु चितरंजन दास। साथियों, अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा और कमेंट में आंसर भी दीजिएगा और ये भी बताइएगा कंटेंट कैसा है। मिलूंगा ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत आप सभी का, बाय बाय।